विकास के दाबे और विकास की गती तेज़ करना इन लोगों के लिए चुनाबी बेलक्त में सुने जाने बाला एक जुम्ला मात्र है पिछले करीब पांच दिशकों से ये लोग अपने गाउं के लिए एक पक्की सड़क की आस लगाए बैटे हैं लेकिन हुकम रानों ने जैसे इन लोगों के बात नहीं सुनने का कसम खा रखी है उसी का नतीजा है कि इस गाउं में आज जिन तक पक्की सड़क नहीं है ग्यापन में सरकार को एक महीने का समयदे कर चेताब नीदी है कि अगर समस्य का समधा नहीं हुआ तो सभी गाउं बासे धरना देंगे बिकास के दाबे और बिकास की गती तेज करना इन लोगों के लिए चुनाबी मेला में सुना जाने वाला एक चुमला पत्र है पिछले करीब पांच दिश्कों से ये लोग अपने गाउं के लिए एक पक्की सड़क की आस लगाए बैठे हैं लेकिन हुकम रानो निज्जा से इन लोगों के बात नहीं सुनने की कसम खा रखी है उसी का नतीज़ा ये है कि इस गाउं में आज दिन तक पक्की सड़क नहीं है करीब 2.5 किलोमीटर की सड़क बन जाए तो इस गाउं के तक्तीर बदल जाए लेकिन यहां के सियासत दान लोगों से सिर्फ मिननतें करवा कर उनका मजाग ही उडाते आए है फत्यपूर बिधानजबा क्षितर के आकरी छोट पर मंड क्षितर के रियाली पंचायत की गाउं बेली जटां की जहां करीब तकरीबन 40 परिवार बिना सड़क सुविदा के अपना गुजर बसर कर रहे है ग्यापन में सरकार को एक महीने का समय देकर चेताबनी दी गई है उन्होंने कहा कि अगर समस्य का समाधा नहीं हुआ तो सभी गाउंबासी धर ना देंगे बही नाइब तसीलदार शुशिल कुमार ने बताया कि उन्हें ग्यापन मेला है जिसे बे आगे भेज रहे है अस दौरे में मैं बात पाए वहां पे साड़ Kabla से लोग बेकर पांचेते हैають और जहां तक इनको सभस्ते सुटर की बात की जाए तो बहां पे ना को ऐसी हॉस्पेटल ना को ऐसी सभस्ते की सुच्टतर से जुडियों बात में जरा रहा हुए आज ये सभी लोग मेरे साथ आए हुएं और आज हम माननी मुख्य मंत्री जी को जे नाइब तस्रीदार के मार्जम से गयापन भीज रहे हैं जो रिमीश्क माली पदेजर जैक्स सिव सेना ने जो मुझे गयापन दिया है जो मैं मुख्य मंत्री मोत्य को आज ही बेज दूँगा है किस इन्हों मारे को गयापन है झाल